निज्श्वरूप को जानने की हार्दिक इच्छा करते हुए एक साधक गुर्दी भगवान से पूछ रहा है और परमात्मा में हमेशा के लिए इस्थित्वान कैसे रहें। अध्याई सोले के पहले इसलोक में स्री स्वामी अन्भूद देव अन्रागी जी महराज परम्हन सहज योगिसुर जी समझा रहे हैं। अधिकास्य लच्छडम आत्मा बादे नहां आत्म बोधस्य निर्वंद कासंस्या। श्री सद्गुर्दे भगवान सेवा भाव एवं जाननी की जिग्यासा से अधकारी सिस्स के लच्छणों से युक्त आत्मा का अनुभव समझाने वाले स्वेन आत्मा के स्वरूप निर्वंद से कहते हैं। तुमारी कौन सी संसे है उसे निर्वेहो कर कहू। निर्वंदस्य पादबे दंडवत प्रडामेन सरणामा अत निकटा विज्यात आरत भाव भक्ति प्रवर्तरतम। दूसरे स्लोक में सरद्धाभान निर्वंद के चरणों में दंडवत प्रडाम करने से अत्यंत पास के में आरत भाव से भक्ति में प्रवर्तित जाननी से कि यह मेरी सरण में आया गुआ है। स्री सद्गुर्दे भगवान प्रशन होकर कहते हैं कि सादक गुर्दे भगवान के स्री चरण कमलों में अपना सारा जीवन समर्पित कर देता है। तब जाके गुर्दे भगवान से प्रश्न करता है। और तीसरे स्लोक में गुर्दे भगवान ने समझाया है। निर्वंद मां तुम अवेदो केवलं अद्यताहं निज स्वरूपह सतताह बोदं दिव्य चच्चतापरं। तीसरे स्लोक में स्री गुर्महराजी कहते हैं कि हे निर्वंद मैं और तुम दोनों ही स्वरूप से एक ही हैं। निज स्वरूप को दिव्य नित्र से जान लेने पर हमेशा ही हम एक परमात्मा में ही इस्थित्वान हैं। मम्त्वमेव सखा बंदु सार्थिना चसेव कहा अविद्धास ब्रहमेन चैते बिमुक्तामात्वमम। चौथे इसलोक में अध्यात्मक स्वरूप का विवेचन करते हुए। गुर्दे भगवान कहते हैं कि तुम ही मेरी मित्र हो। बंदु एवम हमेशा साथ रहने वाले सेवक भाव में परडित रहते हो। अविद्या के ब्रहम से छूट जाने पर तुम जान सकते हो कि हमारा तुमारा स्वरूप एक ही है। गुर्दे भगवान बता रहे हैं कि जब तक तुमारा दिब्यनेतर नहीं खुलेगा तब तक मुझे और आप में कुछ नहीं जान सकोगे कि मैं कौन हूँ कि आप कौन हूँ। एक साधक को जिग्यासा को समझाते हुए गुर्दे भगवान कह रही हैं कि दिब्यनेतर के खुल जाने से हमेशा ही गुर्दे भगवान और एक साधक दोनों एक ही हैं लेकिन सरीर अलग-अलग हैं। यदा यदा मृत्यों लोके आग में स्यंतहा नरूपा हम भेदात्वं मा किंजनहा प्रत्यक्छासा पस्यंतु। पांच में इस लोक में स्री सद्गुर्देव जी महराज कहते हैं कि हे निर्बंद जब जब इस मृत्ति लोक में हम मानव सरे धारड कर आते हैं तब तुम भी मेरे साथ आते हो। तुम्हें अभी परमात्मा का पूड़ वोध नहीं हुआ है। इसलिए तुम इस रहष को नहीं जानती हो। हम में और तुम में कोई भेद नहीं है। भेद सिर्फ परमतत्त को जान लेने का है। इसे लिए उस परम आत्मा का स्वरूप तुम प्रत्यक्ष देखू